जैश्री राम दोस्तों स्वागत है आपका फिर से विकी जी ब्लोग में आज भी आपको एक होरोर स्टोरी सुरने जा रहा हूं जो कि मेरी आप भी दिया मेरे पास चार-पांच इंस्टेनेंस हैं जो मेरे साथ होरोर स्टोरी के हुए वैं सेता हैं एक में बता चुक्क हूं दूसरा मैं बता नहीं है तो हुआ क्या था हम आठ दोस्त थे है उक अठ टोस्तों सेटेड़ेनाइट थी तो पार्टी चल रही है isसर घृत दो तो पाटी होते होते किसी एक ने का कि कल संड़े चुट्टी तो एक काम करते हैं हम सब गूमनी चलते हैं यहजी, गोमने को शुक्त घर हमार को स्टार्टिंग चुई था लेकिन रात में ज्यादा देर नहीं बारेक बाइदे गोमते थे फिर घर आ जाते थे काम लेकिन उस दिल करते हैं दिल्ली से हरुदार तो कुछ ने हाखा कुछ ने मेरा भी मन नी था मैंने भी मना करते हैं लेकिन वह यह नहीं दूस्ती का सवाल है चलना पड़ेगा अब मेरे पास बाइक एक मेरी तीन बाइक और थी चार बाइक थी हम आठ लोग थे अब सबकी यह हुई सबकी सला से हुआ कि हर दूआ चलते देख जाएगा चार पास घंटे जाना कर शाम तक आप से आ जाएंगे अब मन तो नहीं कर रहा था क्योंकि शादी भी थी मेरी नहीं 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 थी शादी और ऐसे में वाइफ को इसे छोड़की जाना भी ठीक नहीं है लेकिन दोस्तों के कहने पर जाना पड़ा तो हम समने क्या करा टंकियां फुल करवाई चालो और रात के करीब बारा पशल्ड़ा बारा बुजे हर्दुवार के लिए निकल गए हरदुवार चले जाए अब ठंड भी सी थावड़ी जैसे थैसे हम पहुंचे लेकिन बहुत टाइम लग गए हमें पहुंचना में सुबह नो बजी जाके हम हर्दुवार पहुंचें अब हर्दुवार महुच से हम मंसूरी निकल गए इस टूर पर मेरे साथ दो इंसिदेंस हुए थे जो कि होरोर थे बागी मैं आपको पताता हूं आगे क्या हुआ तो मंसूरी पहुंचके हम बाइक से तो मंसूरी भी पहुंचके वहां पर पहुंचके सब ने अपने घर पर फोन कर लेकिन मैंने नहीं करा तो अब मंसूरी पहुंचने के वाद पर वहां पर फिर हम एक रात रुक भी गए तो संडे की रात हम वहां रुक गए मंसूरी में मंसूरी में रुक गए तो अब अगले दि सबने अपनी आफिस में फोन करा कि हम तूर पर आए वें तो मंडे को नहीं आएंगे साथ मुझे भी फोन करना पड़ा अब जैसे हम दिन तक घूमें वाब मंचल दिन तक घूमते रहें तो दिन में घूमने के बाद हम दिन में वहाँ से चले तो दिल्ली दिखा रहा था चा धूमने के बता हिा हमें । हम लुकर दिल्ली के बताए कि यहां । हम निकल प्राइक फेय तो यह द्यनोटा के वाले हैं तो हम निकले जंगलों के बीच में सरा क्लोस्ता तो दिन थे निकलते गए तो हमे फ्यास लगी हमे एक हीड़ पम दिखाई दिया कि हैंट पम्प दिखाई दिया तो वहां पर कुछ घर थे ज्यादा निया पीस-ठीज गर होंगे कुछ में लैट जल रही थी कुछ में नहीं जल रही थे तो हम सब हैड़ पूंप के पास पहुंचे कोई नहीं था वहां पर कोई भी नहीं था शर्व हम आठ के अलाव पर सब कि सब फ्रेश होने के लिए हमुहाद् होने के लिए मुह पर मुशे कटे स्थ dot एक दुने हाथ दोए मुहाद दोए हाथ पर दोए फ्रेश हो गया अब जैसे ही मैं जब मूह दोने लगा एक लड़का मेरा दोस्त घाड़ तो मुझे लगा कि कोई लेडिस उसके पीछे खड़ी भी है कुस दूरी पे तो मैंने उसे बला सोनू हम जब आये तो कोई था है आप तो सोनू ने का नहीं हम यही तो है आठ क्या होगा एक लेडिस खड़ी है तेरे से थोड़ी सी दूरी पे पीछे और बारे एक बज़े का टाया में तो कर क्या रही है तो मैंला पहले दुनी थी और उसने भी देखा अब उसने हलका सा पीछे मुड़के देखा उसने बला भाई यह को होना है अब देरे देरे सबको पता लग ग कि भाईया बात ऐसे हाथ पर छोड़ो चुप चुप से बाइक पर बैटो और निकलो और पीशे मुड़के मत देखना बस और जहां तक चला सकते हो गाड़ी तीज भागाते रहो रोपना मत वो लेडिस कहां से आई दी हमें आज तक नहीं पता कौन थी कहां से आई दी कु कोही नी रोगा हूं वह पसा फिर सब ने दिल्ली जाके सांसली दिली जाके हम इखे तो डिल्ली पहुंचते ही हमारको टाइम हो गया था है ठाही तीन बच गय था ग़ा हुआं तो क्या हुआ था, नंवरात है जैंड़े वाली माता मंदीर हम जब पहुंच ए तो जैंड़ रखाया और वहां से ना परशाद मिला था लड़ू का परशाद और कुछ बूंदी थी उसमें कुछ मिठा था अब वो क्या हुआ मैंने परशाद अपनी बाइक पर टांग लिया मैं बहुत चलो घर जा रहे हैं अपनी वाइफ को खिला हूंगा माता रहनी का परशाद अपर तो मैंने रख लिया अब दीरी दीरे जो जो दोस्ते सब अलग अलग होगा सब आप अपने गह निकल गया अब टाइम हो गया तीन साड़े तीन का तो ते में पतेललनां में सेटोज नगुशंगर साइड रहा था आपर अज बना नी जा उस टेंप पर पहले यहाथ फ़रण नृपी बना मैं में और सेडे कीुफा यह स्टैड मी राहता हूए तो रागे की दो ही Epic अदमी स्टैडी क्छ्ट में उसके हाथ में लंच बॉक्स था, एक पुराना टाइप कर जो डबा हो था, खाने का, हो था उसके पास, और अंधेरे में खड़ा होा था, मैंने उसका फेस भी नहीं देखा कौन था, तो मैंने जानता हूँ कौन था, मैंने इसको देखा भी नहीं आची तरह से, तो उसने मु मैं देखा चलो परिशान आदमी रात को बसने आ रहा चैनल रहा है यह वह बैड़ गया उसने कुछ नहीं कहा जैसे मैंने बाइक चलाई तंगे वाले स्टेंड़ आ गया उस आदमी ने कुछ नहीं कि दो कुछ नहीं क्याने मैं चलता रहा टा रहा दो स्टॉप और नकल गे lBe not अगे पँजाई बाग का नाला या अपंजाई वाग का नालवा से तीन स्टॉप निकले गाता नके एक पाउखने पर फिर पार्त। लगए कि मुझे ना चीए कि कर भाऊ मैं वहार ला तांगे वालपा स्टेर्ड तो उसने बोला तांगे वाला श्टांड चला गया एक काम कल उतार से हैं अब मुझे बड़ा जीव सा लगा कि दू स्टॉप बाद इसको तरना था अब ये पांच स्टेंड दूर आ गया लेकिन इसने मुझे जुकने के लिए गयो निका आप जोटने मानों कि मेरा ध्यान सीधा परशाथ पर गया क्योंकि कहते हैं कि रात की टैम पे मीठा लेगे न पिछले ब्लोक में मैंने बताया था कि पहले भी एक बार हुआ था तो मुझे सब कानी समझ में आगी कि यह क्या अला बल रहा है अब मैंने वह परशाथ अब वह आदमी कुछ नहीं बोला वह सिर्फ बाइक से जैसे कोई उतरता हलकी बाइक हो जाती वैसे हलकी बाइक मैं बिना पीछे देखें मैं सीधा खरा गया है तो दोस्तों यह है कि जो हमें गाओं में औरत मिली थी उसका भी नहीं पता वह कौन थी और यह आदमी कौन था इसका भी नहीं पता लेकिन थी कोई अलबल आई अगर मैं परशाथ फैकता नहीं तो शाइद मेरे साथ कुछ गलत भी हो जाता तो घर आने के बाद बहुत बुरी आलोत दी घर आके फिर मैं फ्रेश होके मैंने घर पर सबको बताया बहुत ही अजीव सा इंसिदेंस था तो अमेरी कानी यहीं कतम होते हैं और आगे भी स्टोरी लाता रहूंगा और आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीस लाइक और श्याइड कर देना जैश्विटी ना